Friends good morning. Station and places में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए बहराइच रेलवे स्टेशन से गेज कन्वर्जन का अपडेट लेकर आए हैं। दो क्लिप्स हैं इसमें, एक बाबू भाई ने बनाकर भेजा है और ये जो सामने क्लिप्स हैं ये पिंटू भाई ने बनाकर भेजा है। आप दोनों भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुश रहें। तो गेज कन्वर्जन का अपडेट लेकर आए हैं, कुछ ज़रूरी बातें भी बताते हैं। सामने स्क्रीन पर आप लोगों को तस्वीर दिखाई पड़ रही होगी, ये एक समाज सेविका है सरिता पांडे मैडम जी। इनके प्रयास से ही गोंडा बहराइच बड़ी लाइन हुई थी और रिसिया रेलवे स्टेशन पर जब कभी मीटर गेज ट्रैक पर गोकुल एक्सप्रेस ट्रेन चलती थी तो उसका ठहराव इन्हीं के माध्यम से हुआ था। उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे के करीब में ही इन्होंने प्रयास किया था कि जो बड़ी लाइन का कार्य है वो गोंडा बहराइच के बीच में वो जल्द से जल्द शुरू किया जाए और कई बार प्रपोजल एक्सेप्ट भी हुआ, रिजेक्ट भी हुआ। तो काफ़ी समय बाद जो ये गेज कन्वर्जन का काम है वो पूरा हो पाया, लेकिन इनका प्रयास रहा। और अब इन्होंने ये एक घोषणा की है कि जो पिछले वीडियो में मैंने बहराइच से ईसा नगर, लहरपुर, लगुचा होते हुए खीरी तक नई रेल लाइन का जिक्र किया है, उसके लिए भी अब ये प्रयास करेंगी और हम भी प्रयास करेंगे कि यकीनन अगर ये रेल लाइन बन गई, नई रेल लाइन, तो पूर्वोत्तर रेलवे के पास काफ़ी एक लंबा सेक्शन हो जाएगा। नई ट्रेन चलाने के लिए भी रोज़गार के नए साधन उप-, उपलब्ध होंगे, साथ में विकास के नए मार्ग भी खुलेंगे और बहराइच के साथ साथ लखीमपुर भी तरक्की करेगा। इस क्लिप्स को बाबू भाई ने बना के भेजा है। बाबू भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए क्लिप्स निकालने का जो काम है मीटर गेज ट्रैक से वो कर लिया गया है। यही अपडेट हम आप लोगों को देने के लिए इस वीडियो में दिखा रहे हैं। और कई लोग मांग भी कर रहे थे कि बहराइच रेलवे स्टेशन से अपडेट दीजिए, तो क्लिप्स निकालने का काम अभी किया गया है और ट्रैक बहुत जल्द उखाड़ा जाएगा। जिस दिन ट्रैक उखाड़ा जाएगा उस दिन हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों को ट्रैक उठ-, उखाड़ते हुए भी दिखाएं, उसका अपडेट भी देंगे, क्योंकि जब तक काम नहीं होगा तब तक हम आप लोगों को अपडेट कैसे देंगे। तो बहुत से लोग बार-बार अपडेट मांग रहे थे, तो फाइनली आज अप-, अपडेट आप लोगों के सामने आ गया। तो बहुत जल्द यहाँ पर पटरियाँ उखाड़ते हुए आप लोगों को वीडियो दिखाएंगे। और एक बात और भी आप लोगों को बता दें कि बहराइच रेलवे स्टेशन भी अमृत भारत योजना के अंतर्गत शामिल किया गया है काफ़ी समय पहले ही, लेकिन चूंकि यहाँ पर मीटर गेज ट्रैक था और इस ट्रैक को जब तक उखाड़ा नहीं हो जाएगा तब तक अमृत भारत योजना के अंतर्गत कार्य शुरू नहीं किए जाएंगे।
तो बहराइच रेलवे स्टेशन से लगभग दो किलोमीटर आगे का ये व्यू है। तो जहाँ पर देख सकते हैं ट्रैक बिल्कुल उखाड़ दिया गया है और ये काम काफ़ी समय पहले ही कर लिया गया था। और जो यहाँ पर आपके स्लीपर थे लोहे के, उनको भी हटा दिया गया है, केवल बैलास्ट बचा हुआ है। और आप ये मान के चल सकते हैं कि 10 से 15 दिन के अंदर, यानी कि बहराइच से जो नानपारा के बीच में जितना भी मीटर गेज का ट्रैक है, वो जहाँ तक संभव है पूरा उखाड़ लिया जाए 31 मार्च 2024 के अंदर अंदर। फिर उसके बाद अगर मौका मिलेगा तो नानपारा से नेपालगंज रोड के बीच में भी अपडेट देने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर आप लोग चाहें तो हमें वीडियो बनाकर भेज सकते हैं नेपालगंज रोड का, जहां पर गेज कन्वर्जन का काम किया जा रहा है, जिससे कि आप लोगों के माध्यम से ही हम दूसरों तक ये अपडेट पहुंचाते हैं। तो आप लोग भी एक ज़रिया होते हैं समाज सेवा के करने के लिए, और आपके माध्यम से भी समाज सेवा हो रहा है। इसमें खाली हमारा ही रोल नहीं है, आप लोगों का भी योगदान है। आप ही के माध्यम से लोगों तक अपडेट पहुंचती है। तो ये जो सीधे डायरेक्शन है ये बहराइच रेलवे स्टेशन की तरफ चली गई है। जैसा कि मैंने बताया दो किलोमीटर लगभग दूरी है यहाँ से, और इसके ठीक पीछे नानपारा की दिशा चली गई है। तो कैसा लगा आप लोगों को ये छोटा सा अपडेट और वीडियो? वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।